सम्वेग के संबंद में अलग-अलग मनोवध्यानिकों ने अलग-अलग परिभासा दी हैं और उनकी अमसार जो है सम्वेग अलग-अलग प्रकार से होते हैं गिलफोड ने कहा है कि सम्वेग जो हैं तीन परकार से होते हैं एक प्राथ्मिक, दुतियक और तिर्टियक प्राथ्मिक के अंतरगत प्रेम, भय और करोध हाता है गेट्स ने कहा है कि कुछ अलग प्रकार के जो हैं समवेग होते हैं इन्होंने माना है कि क्रोध, भय, प्रेम, दया और कामुकता इतने प्रकार के समवेग होते हैं तो वह रास मानते हैं कि समवेग तीन प्रकार के होते हैं ग्यानात्मक, क्रियात्मक, भावात्मक ग्यानात्मक में क्रोध, ग्रियात्मक में घरणा और भावात्मक में प्रेम तो मैकडूगल मानते हैं कि सम्वेक कुल 14 होते हैं 14 प्रकार के सम्वेक होते हैं सम्वेकों की विशेषता हैं सम्वेकों की कुछ प्रमुख विशेषता हैं जैसे कि तीव्र, समेग तीव्र होते हैं, छड़िक होते हैं, व्यक्तिगत भिनता होते हैं समेगों में, समेग सक्ति परिवर्तन करते हैं, और मूर्त वस्तुओं तथा इस्तितियों से संबंदेथ होते हैं, तो समेग की यो कुछ प्रमुख विसेशताएं थी झाल झाल झाल